अल्कोहल हो या सिगरेट, इनसे दूर रहना ज़रूरी है। कुछ बातें हम नहीं भूल पाते, ये भी हमारी मजबूरी है। बुरी बातों को याद रखना, लोगों की अच्छाई को भूल जाना, हमने यह एक आदत बनाई है और फिर हम ये कहते हैं कि हमारी ज़िंदगी में परेशानियां काफ़ी ज़्यादा नज़र आने लगी है। जी हाँ व्यूअर्स, हमने हमारी ज़िंदगी में एक न्यू नॉर्मल बना दिया है और वो न्यू नॉर्मल ये है कि हम लोगों की दस अच्छाई को बाआसानी भूल जाते हैं, लेकिन एक बुराई को ता ज़िंदगी याद रखते हैं और फिर हम हमारी ज़िंदगी में परेशानियों को ढूंढने लगते हैं और सुकून से अपनी ज़िंदगी नहीं गुजार पाते। इन्हीं मसलों को हल करने के लिए, आपकी ज़िंदगी में रौनक दोबारा से लाने के लिए हम ले आए हैं प्रोग्राम Youth Patrol, जहां हमारा साथ देते हैं डॉक्टर Ali Akbar Gabhrani, जो कि एक काउंसलर और साइकोथेरेपिस्ट है। तो आइए सबसे पहले आपका इस्तकबाल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, how are you?
वालेकुम सलाम। Good, आप कैसी हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह।
शुक्र मालिक का।
जी डॉक्टर, हमेशा की तरह इस बार भी काफ़ी सारे सवालात हैं, so shall we start?
Please.
जी, हमारा पहला सवाल, doctor, I have trouble remembering things. I am unable to recall what I ate yesterday. Even my son has the same problem. He cannot remember what he learned five minutes ago. As a result, he is scoring very low marks in his exam. Is this hereditary? Please help us overcome this. Viewers, इनका ये कहना है कि ये चीज़ें भूल जाती हैं, इन्हें चीज़ें याद नहीं रहती। इन्होंने कल क्या किया, कल क्या खाया, वो इन्हें याद नहीं रहता। इनका जो बेटा है उनका भी सेम मसला है, वो पाँच मिनट पहले उसने क्या किया, क्या पढ़ा, उसे याद नहीं रहता। तो क्या ये हेरिडेटरी है जिसकी वजह से ये मार्क्स भी लो स्कोर कर रहा है?
कि मम्मी का ये सवाल है कि मैं भूल जाती हूँ, मैंने कल क्या खाना खाया वो मुझे याद नहीं है। इसको फ्लडिंग ऑफ थॉट्स बोलते हैं। एक फ्लड आता है, एक बाढ़ आती है अपने दिमाग के अंदर, बहुत सारे फ्लडिंग ऑफ थॉट्स।
बहुत सारे ख्यालात आते हैं। जी,
ये इतने थॉट्स आते हैं कि हम उस टाइम पे, अच्छा कभी कभी आपके साथ में भी होता होगा
अक्सर भूल जाती हूँ मैं कुछ चीज़ों को।
कि भाई चाबी रख दी, क्या हुआ, अरे हमने क्या बोला था, क्या घर पे ले जाना था, ये क्या ले जाना था।
जी जी, याद नहीं रहता है। जी जी जी, भूल जाते हैं,
तो वो इतने थॉट्स के अंदर आप इतने उस थॉट के अंदर उलझ जाते हो कि आप जो एक्चुअल बात होती है वो भूल नहीं जाते हो, वो टेम्पररी आपको याद नहीं आती है।
भूल, याद नहीं आती। ओके,
इनको खाली यही है कि वो बहुत फिक्रमंद हो जाती है, फ्लो के अंदर चले जाती है मम्मी, और उसको याद नहीं रहता है।
क्या करना चाहिए ताकि बहुत सारे लोगों का मसला ही है।
देखिए, इसको कोई बीमारी नहीं है, इसको खाली कॉन्शियसली सोचने की जरूरत है
जी, जो चीज़ें ज़रूरी है।
जो चीजें जरूरी है।
जी
मतलब एक साथ में बहुत सारा विचार करने की जरूरत नहीं है, आप थोड़ी डीप ब्रीदिंग कर लीजिए, थोड़ा थोड़ा रिलैक्स हो जाओ, आपको सब याद आ जाएगा।
रिलैक्स।
आप खाली खाना भूल जाते हो, बाकी तो चौबीस घंटे की जिंदगी you are doing everything fine.
Exact.
मैं आपको एक एक्सरसाइज बताता हूं, अगर ये एक्सरसाइज अगर आप कर लेंगी ना तो ये बकौल आपके, not my, this are not my wording, बकौल आपके, क्या आप बोलते हो कि ये कोई बीमारी है या कोई हेरिडिटी है या कोई ऐसी प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम आपकी चंद लम्हों में सॉर्ट आउट हो जाएगी।
अच्छा। जी जी जी। सॉर्ट आउट हो जाएगी। जी, क्या करना है?
आपको जब भी ऐसा हो ना कि आप बहुत स्ट्रेस में आप भूल जाती हो, अब वॉश बेसिन में जाइए, आप पानी लीजिए, अपने मुंह पे मारिए।
ओके, उससे क्या होगा?
अब ये पहले हम समझ लेंगे इसका ये होता क्यों है।
जी।
आपके न्यूरोट्रांसमीटर है वो फायर हो जाते हो, इतने स्पीड में निकलते हैं कि आपके थॉट के अंदर कंफ्यूजन आ जाता है, एक बाढ़ आ जाती है।
जी।
तो हमको उसको नहीं रोकना है, अंदर जो हो रहा है उसको रोकना है।
जी।
हमको ये एक्सरसाइज करो वो एक्सरसाइज करो तो मुझे याद आ जाएगा, ये गोली खा लूं तो मुझे याद आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है।
जी।
अगर आप ये करोगी तो अंदर के जो केमिकल है ना वो शांत हो गए, वो सेटल हो जाएंगे तो आपकी मेमोरी खुद शांत हो जाएगी, आपको सब रिकॉल हो जाएगा।
सेटल हो जाएंगे। जी। जी, तो आपको ज़रूरत है उन थॉट्स को शांत करने की। Absolutely, okay.
Flooding of thoughts है उसको शांत करने की जरूरत है।
जी।
और दूसरा, आपने बोला कि आपके बच्चे का, तो बच्चे को इवेल्युएट करने की जरूरत है, क्योंकि हो सकता है कि ये ऑब्जर्वेशन लर्निंग हो
टेस्ट करवाना होगा। हाँ, ताकि मम्मी कह रही है मैं भूल जा रही हूँ तो बच्चा भी बोल रहा है मैं भूल जा रहा हूँ। ओके।
और मम्मी उसको सेकंड भी कर रही है, मम्मी उसको मम्मी उसको वो भी मतलब हेल्प भी करे कि हाँ हो सकता है हेरिडिटरी हो, हाँ मेरे को ऐसा होता तेरे को भी हो सकता था, मतलब मम्मी उसको भी कंडीशन कर रही है।
हाँ, कि हाँ बेटा तू भूल जाता है। जी। हम्म। जी। जी। तो बच्चे के साथ क्या करें?
बच्चे का इवैल्यूएशन करना चाहिए। I Q जो इंटेलिजेंट क्वोशेंट है उसका कहीं पे भी होता है, कोई भी साइकोलॉजिस्ट के पास हो जाएगा, लेकिन जाके करवा लेना चाहिए।
evaluation as जी। जी जी। ओके, तो लेके जाके करवाएं। ओके।
बट ये भी एज ए प्रोफेशनल मैं आपको एडवाइस दूंगा कि भाई ये बच्चा है तो हम मतलब we are not missing anything, एक करवा कर देख ले, इंशाल्लाह इंशाल्लाह वो भी नॉर्मली आएगा।
जी। जी, एक करवा कर देख लें। जी, टेस्ट करवा के देख लें, I Q test. इंशाल्लाह, डेफिनेटली।
बट ये ऑब्जर्वेशन लर्निंग या ये you know जैसे आप बोलते हो हेरिडिटरी, तो आपने उसको कंडीशन ऐसा हो ही सकता है, मेरे को ऐसा है तो तेरे को भी ऐसा होगा, ये सेल्फ टॉक बंद करो, बहुत ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, relax and your problem will be resolved in few seconds इंशाल्लाह।
हाँ, एग्जैक्टली, राइट। ये सब मत सोच। इंशाल्लाह, डेफिनेटली। तो बस आपसे यही कहना चाहेंगे कि जब भी आपको लगे कि आप बहुत ज़्यादा कुछ सोच रही हैं, बहुत सारे थॉट्स आपके माइंड में आ रहे हैं, इनफैक्ट ये हर कोई कर सकता है। जब हमें लगे कि बहुत ज़्यादा हम सोच में जा रहे हैं, ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, बहुत सारे ख्यालात हमारे जहन में आ रहे हैं, रुके, अपने मुंह पर थोड़ा पानी डालें, और बैठ जाएं, शांति से बैठ जाएं, रिलैक्स करें। इस तरह से जो नेगेटिव थॉट्स है वो अपने आप चले जाएंगे और आप चीज़ों पर बेहतर तौर पर फोकस कर पाएंगे। साथ ही जहां बात आती है आपके बच्चे की, तो डॉक्टर ने बहुत अच्छे से बताया है कि ज़रूरत है आपको अपने बच्चे को, अपने बेटे को इवैल्यूएशन के लिए लेकर जाने की। तो उसे इवैल्यूएशन के लिए लेके जाएं, आप स्ट्रेस ना लें, टेंशन ना लें, इंशाल्लाह everything will be fine. Right doctor?
Please.
Will move on to the next question.
Please.
ये सवाल हमें सोचने पर मजबूर करता है डॉक्टर कि आज हमारा यूथ कहाँ जा रहा है। Hello doctor, I am twenty one years old, married female. I have been suffering from anger and anxiety issues since one last year. I also did online counseling which benefited me a lot. Now my anger and anxiety are under control. But during the time when my problem was at its peak, I developed a liking for alcohol which I am not able to overcome. इक्कीस साल की है, मैरिड है, तकरीबन एक साल ये एंगर और एंजाइटी इश्यूज से सफ़र कर रही थी। इन्होंने ऑनलाइन काउंसलिंग ली, ऑनलाइन काउंसलिंग से इन्हें काफ़ी फ़ायदा भी हुआ। अब इन्होंने एंगर और जो एंजाइटी का इशू था ये ओवरकम कर चुकी हैं उसको। लेकिन इनका कहना है कि जब इनकी ज़िंदगी में मसले थे तो इन्होंने अल्कोहल पीना शुरू किया था और अब ये कहीं ना कहीं उस आदत को नहीं छोड़ पा रही है। And she is just twenty one.
Very unfortunate. एक पोटेंशियल बच्चा, इक्कीस साल का बच्चा, यंग डायनामिक फीमेल,
जी, ज़िंदगी तो शुरू हुई है जी, अभी शुरू हुई है ज़िंदगी।
अभी शुरू जिंदगी हुई भी नहीं, एक पहला जिंदगी के सर्कल में एक कदम रखा है, और ये एंजाइटी और डिप्रेशन ये वो तो सब आज के माहौल में it is very common.
जी जी,
आपने कोपिंग मैकेनिज्म को अपनाया, नेगेटिव कोपिंग मैकेनिज्म को अपनाया।
एग्जैक्टली.
देखिए, आपकी पर्सनालिटी ऐसी है कि आप काउंसलिंग से जो आपने ली है उससे आपकी एंजाइटी और डिप्रेशन कंट्रोल आ सकता है, because आया है।
कर सकते हो जी।
अभी ये जो है ना, आपको किसी ने शॉर्टकट बता दिया,
अरे टेक अ पैग, ठीक हो जाएगा,
take a beer, take a glass of, या एक जो भी है, उसके लॉन्ग टर्म असर क्या है कि आज मुझे इतना चाहिए, कल मुझे इतने से कुछ नहीं होगा, फिर मुझे और चाहिए, और चाहिए, और चाहिए, और चाहिए।
वो हम नहीं देखते, फिर मुझे और चाहिए।
अच्छा, फिर क्या होता है पता है कि एक मर्तबा इसके बगैर नहीं चलता ना, फिर मुझे सुबह में भी चाहिए। नॉर्मली नॉर्मली अल्कोहलिक की पैटर्न ये होती है कि शाम के बाद में शराब पीते हैं,
जी।
बट जो लोग इस तरह का माइंड में है इसके,
पीऊंगी तो भूल जाऊंगी,
भूल जाऊंगी या मुझे रिलैक्स मिलेगा, अच्छा लगेगा या मुझे अच्छा लगता है, तो अब मुझे इससे अच्छा नहीं लगता है, तो मुझे क्या करना है, उसका डोज बढ़ाना है।
हाँ अच्छा लगेगा। जी जी।
भाई थर्टी एम एल से अच्छा नहीं लगता था, अभी सिक्सटी एम एल लूंगी तो हाँ अभी मुझे अच्छा लगता है, अभी सिक्सटी एम एल से नहीं लगा तो अच्छा।
क्या करना चाहिए? ये
अभी समझ लो कि इनका जो इनकी थॉट क्या है कि मुझे अच्छा होना है, ठीक होना है।
ठीक होना है।
तो बिलीफ मेरी ये है कि मैं ये लूंगी तो ठीक हो जाऊंगी। अब ये लूंगी तो एक होप बनती है और वो होप के ऊपर यकीन की सिस्टम आती है। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन समझ जाएंगे तो आप पूरी, मेरी बच्ची जो है ये परेशान है वो निकल जाएगी ये साइकिल। पहले बिलीफ है कि ये करूंगी तो ये हो जाएगा, ये मेरा यकीन वाला सिस्टम है।
जी जी।
दूसरा, यकीन की सिस्टम से मेरा होप बनता है कि हाँ इससे तो हो जाएगा, मेरे को तो रिलैक्स मिलता है, भले थर्टी एम एल की जगह सिक्सटी एम एल ले लूं, मैं बेटर तो फील करती हूँ।
लेकिन मैं बेटर तो फील करूंगी ना। जी
इससे मेरे इमोशन की जो डैमेज होती है
जी।
और मेरा जो प्लानिंग ऑफ लाइफ है
वो डिस्ट्रॉय हो रहा है।
वो शेकन अप हो जा रहा है, और वो शेकन अप की वजह से मैं ऐसे डिसीजन लेती हूं या लेता हूं कि मैं फेलियर की तरफ जाता हूं।
Exactly exactly.
अच्छा, मुझे छोड़ना भी है। बहुत सारे अल्कोहलिक हमारे पास आते हैं, बोले डॉक्टर साहब छोड़ना है, और वो बोलते हैं कि मेरे पास will power भी है, आप मुझे गाइड करो। भाई will power है, लेकिन दोनों अलग अलग है, विल अलग है, पावर अलग है।
पावर अलग है,
एक मन बोलता है कि मुझे लेना है, और वो मन इतना स्ट्रांग होता है मैडम कि मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता हूं।
तो क्या करें?
I am coming to that point. आप लोग देखो, अभी अभी रमजान का महीना गया है, रमजान की चांद रात आई ना, क्या बंदा टोपी पहन के मस्जिद में, और जैसे ही ईद की चांद रात आई ना, सुबह की ईद की नमाज के लिए भी वेट नहीं करेगा और रात को जाके शराब पिएगा। तो जो एक महीना आप कर सकते हो, मतलब यहीं पे है ना, बिलीफ यहीं पे है, Hope यहीं पे है, प्लान यहीं पे है।
It's all in the mind, right?
तो एक महीना तो विल और पावर दोनों मिक्स थे,
तो हमेशा ऐसे क्यों नहीं रह सकता?
क्योंकि जैसे ही चांद हुआ ना तो विल अलग हो गया, पावर अलग हो गया।
उसे साथ में ही रखो।
उसे साथ में कड़क रखो। अगर ये होगा ना, हम लोग कभी कभी क्या होता है कि कोई ऐसे हमारे पास क्लाइंट आते हैं कि डॉक्टर साहब बर्दाश्त होता ही नहीं है, हम उसको लेके आके रिहैब में डालते हैं। रिहेबिलिटेशन का मतलब क्या? रीहैबिट फॉर्मेशन।
फॉर्मेशन।
तो यहां की जो हैबिट है उसको रिफॉर्म करने की है।
जी।
तो जरूरी है कि दरवाजा बंद हो तो ही आप करोगे, आप घर पे भी कर सकते हो।
तो ही आप करोगे।
मन को कंट्रोल करना मेरे हाथ में है। मन को बच्चा, क्योंकि माइंड को तो कुछ नहीं पता है what is right what is wrong. वो तो बोलता है मुझे मजा चाहिए।
Exactly
अब किसको स्टडीज करने में मजा आएगी, किसको पैसा कमा के अपनी फैमिली को हैप्पी करने में मजा आएगी, किसको शराब पी के मजा आएगी। तो मेरी बच्ची विल और पावर मजबूत कर, क्या फाइट तो करनी पड़ेगी अपने आप से, तुझे फाइट तो करनी पड़ेगी, क्योंकि आदत मैंने क्रिएट करी है, छोड़ना भी मुझे ही है।
exactly, of course, डेफिनेटली. मुझे ही है जी।
तो जैसे आदत क्रिएट करी है, ऐसे मेरे को मजा आने लगी, प्लेजर आने लगा। तो वो प्लेजर को खत्म करेगी तो पेन तो होगा, पेन को तुझे एक्सेप्ट करना पड़ेगा। और पेन भी नहीं है, क्यों हमको ऐसा समझना कि पेन है, बट ठीक है आज दिन तक था मेरा, आज के बाद इतना इतना मेरे हिसाब में लिखा हुआ था, from today onward I am not going to touch.
जी, बस वो डिसाइड कर लेना है
डिसाइड करना हो और यहाँ पे स्ट्रॉन्ग डिसाइड करना है। अब विल और पावर दोनों मिक्स हो गया, अब कोई नहीं तोड़ सकता इसको।
जी। एग्जैक्टली एग्जैक्टली, बिल्कुल ठीक, डेफिनेटली।
तोड़ सकता हूं तो मैं ही तोड़ सकता हूं, और बांध सकता हूं तो मैं ही बांध सकता हूं।
तो बस आपको यही डिसाइड करना है कि आपको,
एक मिनट एक मिनट, और अगर आपको जरूरत पड़े, अगर ये ना कर सको तो टेक सम साइकेट्रिक हेल्प, वो आपको दवाइयां लिख के देंगे जो आपकी क्रेविंग को कंट्रोल करने में आपकी हेल्प करेगी।
श्योर, बिल्कुल ठीक, पहले खुद से ट्राई करें, ना होता है तो हेल्प लें जी।
क्योंकि मैं खुद से क्यों ट्राई करने की बोलता हूं कि अभी इक्कीस साल की बच्ची है, इसकी बहुत ज्यादा लंबी हिस्ट्री नहीं है,
अभी एक साल पहले की ही बात है जी।
तो she can control ना, but if she cannot then take professional help
She can control it, right, she can work on it, she should take the help. Exactly. तो बस सिस्टर आपसे यही कहना चाहेंगे कि देखिए, जिस तरह शुरुआत आपने की थी उसको स्टॉप भी आप कर सकती हैं। अपने विल और पावर दोनों को इतना स्ट्रांग बना दे कि उसके सामने अल्कोहल की क्रेविंग अपने आप ही ख़त्म हो जाए। याद रखें, आपके सामने आपकी पूरी ज़िंदगी है, एक बुरी आदत की वजह से उसे ख़राब ना करें। डॉक्टर ने बिल्कुल ठीक कहा है कि अपने माइंड में एक डिसीजन बना ले कि अब से मुझे इसे हाथ नहीं लगाना है, मुझे नहीं पीना है, एंड स्टिक बाय it. थोड़ा मसला होगा, थोड़ी क्रेविंग होगी, लेकिन इंशाल्लाह डेफिनेटली आप उसे ओवरकम कर पाएंगी। और अगर आप नहीं कर पाती हैं तो seek professional help, right doctor?
please.
Will move on to the next question.
Please.
मेरा दोस्त मुझे सिगरेट पीने फोर्स करता है और, और अगर मैं मना करूं तो मुझे कहता है कि तू बच्चा है, मेरा मजाक बनाता है। मैं इक्कीस साल का हूँ, क्या करूँ मैं? मेरे बड़े भाई से बात किया तो वो कहता है क्या फर्क पड़ेगा, पी लेगा तो, लेकिन मेरा मन नहीं है, please guide me. He is twenty one, same cigarette पीना है। दोस्त कहते हैं कि पियो, नहीं पियोगे तो बच्चे बन जाओगे, बच्चे की तरह हो तुम। और हाइट से है कि इनका जो बड़ा भाई है वो भी यही कहता है कि एक पैग ले लो, एक you know वो ले लो, क्या फर्क पड़ता है उससे।
मेरी तकरीबन तकरीबन बत्तीस साल की प्रैक्टिस है, मैंने बत्तीस साल में ये देखा हूँ, स्टडी किया हूँ, प्रैक्टिकली भी देखा हूँ, बहुत कम, मतलब I can count on my fingers के बच्चे लोग जो स्मोकिंग करते हैं या जो अल्कोहल लेते हैं या और भी दूसरा कुछ नशा करते हैं तो अकेले करें,
जी, फ्रेंड सर्कल से ही होता है।
कहीं ना कहीं दोस्त लोग उसको मोटिवेट करते हैं, लेने कुछ नहीं होगा। अच्छा, सिगरेट हाथ में रखने से मैं मैचो मैन समझता हूं,
हाँ, बट why?
नहीं वो वो उसके थॉट प्रोसेस है।
Ji, it's a slow poison.
हाँ, बट वो आपकी उम्र चले गए ना, आप पंद्रह सत्रह टीन एज से बाहर आ गए आप,
एग्जैक्टली,
तो आपको समझदारी आ गई, वो एज ऐसा होता है ना, मेच्योरिटी आ गई, तो आप वो एज में हो गए ना।
maturity है जी।
अच्छा, ये तो दोस्त है, कभी कभी ऐसा होता है कि ऑपोजिट सेक्स के दोस्त होते हैं, लड़की होती मेरी फ्रेंड,
वो पीती है तो मैं क्यों नहीं?
नहीं नहीं वो मुझे फोर्स करेगी, देख तेरे को अगर हमारी कंपनी में रहना है तो ये करना पड़ेगा, अदरवाइज तू जा।
हाँ,
एंड मुझे पीयर प्रेशर के सर्कल से बाहर नहीं निकलना है।
दोस्त चाहिए,
नहीं दोस्त नहीं चाहिए, दोस्त है तो मुझे वैलिडेट करेंगे, अरे मैं तो वो सर्कल का बंदा हूं, मैं तो वो गैंग का बंदा हूं। ये खाली अपने जहन में होती बच्चे लोग की। ये बच्चे को मैं बताऊंगा कि ये बच्चा तू बहुत आगे जा सकता है जिंदगी के अंदर, because तेरे अंदर एक ये हिम्मत है कि एन ओ नो, ना बोलने की हिम्मत है।
बिल्कुल ठीक,
देखो आपके पास दो रास्ते हैं, आइदर अपना फ्यूचर बनाओ और सिगरेट भी।
या तो इन चीजों के साथ जाओ,
अच्छा, खाली सिगरेट से थोड़ी बात अटक जाएगी,
वो तो फर्स्ट स्टेप है ना जी।
स्मोकिंग is a gateway ना।
राइट,
अभी आगे क्या होता है स्मोकिंग के अंदर, अंदर डाल के क्या पीते हैं, वो तो सेकंड स्टेप पे चला जाएगा। तो बच्चा, stick to your words, nothing doing, future and your education is more important than friends. मैं तो बोलता हूं हर बच्चे लोग को इस तरह के फ्रेंड सर्कल को छोड़ देना चाहिए।
Exactly, definitely,
It's better to be alone than to be in a wrong company.
बिल्कुल ठीक, true,
So do it, focus on your future, focus on your career and make empire of your life.
बिल्कुल ठीक, डेफिनेटली। आपका will power बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है और साथ ही आपके सवाल में ये हमें बहुत अच्छे से समझ में आता है कि आप में बहुत अवेयरनेस है। जिस तरह से आपने ना कहा है उस पर डट के खड़े रहिए, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़िए, अपने करियर पर फोकस कीजिए एंड इंशाल्लाह you will shine like a star. Right doctor?
एक दूसरा, मुझे अगर आप इजाजत दे तो एक नया थॉट प्रोसेस अभी आया है बच्चे लोग के अंदर कि मैं इनके सर्कल में जाके इनकी सिगरेट छुड़ाऊंगा।
जी हाँ जी, महान बनते हैं जो बच्चे।
भाई <laughs> तू मत पी भाई, उनके माँ बाप है उनका ध्यान रखने के लिए।
जी एग्जैक्टली, बिल्कुल ठीक, डेफिनेटली उनके पेरेंट्स उन्हें गाइड करेंगे। अपने आप को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कीजिए। और ये हर किसी के लिए है हमारा कहना कि अगर आपको लगता है कि आपके दोस्त हैं जो सिगरेट वगैरह पीते हैं, अल्कोहल पीते हैं, तो इन लोगों से दूरी इख्तियार कीजिए, इन लोगों से दूर रहिए, ताकि जिन लोगों के साथ आप रहते हैं, जो आपके दोस्त होते हैं, उनका बहुत ही ज़्यादा असर आप पर होता है। Right doctor?
Please please,
Will move on to the next question. Uh, hi doctor, my parents bought the house where I live with my husband and we pay them every month for it. Every time we are late on the payment and my parents want to know every detail of our finance. It is causing stress on my relationship with my husband. Please give us a solution. इनका कहना है कि इनके पेरेंट्स ने एक घर खरीदा था जहां ये अपने हस्बैंड के साथ रहती हैं और हर महीने ये उन्हें पैसे देते हैं, जैसे हम ई एम आई वगैरह भरते हैं शायद उसी तरह। पर इनका ये कहना है कि जब भी पेमेंट देने में, पैसे देने में थोड़ा लेट हो जाता है तो इनके जो पेरेंट्स हैं वो इनसे बहुत डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं कि इनके पैसे कहाँ स्पेंड हुए हैं, जिसकी वजह से इनकी जो रिलेशनशिप इनके हस्बैंड के साथ है वो ख़राब हो रही है, उस पर असर हो रहा है। तो इन्हें क्या करना चाहिए?
dysregulation in life is always a problem.
Okay
Dysregulation, देखो हम अभी उसको अलग नजरिए से देखेंगे कि आपके माँ बाप ने आपको बैंक से पैसा लेने नहीं दिया,
ओके जी,
अपनी बुढ़ापे की पूंजी निकाल के आपको दी,
अपना घर दे दिया रहने, जी जी
ठीक है ना, और आपकी फाइनेंशियली भी मदद की, और आपने बताया कि एवरी मंथ,
जी, एवरी मंथ, राइट,
तो अगर आपको लगता है कि मैं एवरी मंथ पंद्रह तारीख को नहीं दे सकती हूं, पच्चीस तारीख को दे सकती हूं, तो आप सत्ताईस तारीख का टाइम ले लो। भाई उनको इनसिक्योरिटी है कि हमारे पैसे ये बच्चे लोग नहीं देंगे तो हम लोग हमारे बुढ़ापे की इनकम, हमारे बुढ़ापे का सहारा कहां जाएगा।
एग्जैक्टली, वो अपना किस तरह घर चलाएंगे ना।
उन्होंने आपकी मदद की है तो you have to think about them
जी बिल्कुल ठीक, आप पे देने के बजाय रेंट पे भी दे सकते थे।
कि आपको ऐसे माँ बाप या ऐसे सास ससुर मिले जिन्होंने अपनी पूंजी निकाल के आपके लिए छत बनाई, आपके लिए शेल्टर बनाया,
जी एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली,
और अगर वो मांगते हैं हर महीने, मैं तो बोलूं कि आप उनको मांगने की भी जरूरत नहीं पड़नी चाहिए।
आप खुद से जाके दें,
बैंक वाले आपके पास हर महीने मांगने थोड़ी आते हैं, वो इंटरेस्ट लगाते हो, उसके इंटरेस्ट से डर से आप डेट पे जाके देते हो, और रेड रिमार्क ना आए उसके लिए आप जाके रेंट बराबर देते हो उसको इंस्टॉलमेंट।
आपके अकाउंट से डिडक्ट होता है ना खुद से। जी एब्सोल्युटली
तो ये तो मेरे फैमिली मेंबर है, उन्होंने मेरे पे एहसान किया है, विदाउट इंटरेस्ट मुझे पैसा दिया, and then expecting good from me.
ji
उसमें आपको बुरा लगाने की कोई जरूरत नहीं है।
बल्कि उन्हें बुरा लगाना चाहिए।
हाँ, तो बेटर कि आप उनके साथ में, और हर महीने लेट होता है भाई, उनको बिठा के बताओ कि ये ये सिचुएशन है और ऐसी सिचुएशन है, वो कोलैबोरेट करेंगे, क्यों नहीं करेंगे आपके साथ में दे।
जी, अपना घर दे दिया तो अंडरस्टैंड तो करेंगे ही ना।
हाँ, और माँ बाप है यार, इतना अच्छा सोचा उन्होंने, तो मुझे लगता है कि मतलब कि I don't know, मैं तो डिफर करूंगा ये बंदे से कि नहीं, you don't have to go in a negative cycle कि वो ऐसा कर रहे ऐसा कर रहे, they are parents, उन्होंने मदद की है, तो उनकी अगर दो बात भी अगर सुननी पड़े ना तो मेरी वीकनेस है अगर कि मैं उसको महीने में दे नहीं पाता हूँ इंस्टॉलमेंट।
जी, एग्जैक्टली, बिल्कुल ठीक, एब्सोल्युटली। और हो सकता है they are concerned. जी, वो तो रेंट पे दे देते घर, उन्हें अपने आप पैसे मिल जाते, उनका घर चलता रहता।
हाँ हाँ, मैं, और मुझे मेरा तो इंटरेस्ट बच रहा है इतना पैसा।
जी, एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली,
मैं तो बोलता हूँ कि आपको तो उसको इंस्टॉलमेंट भी देना चाहिए और गुडविल भी देना चाहिए कि मम्मी आज से मार्केट मेरे तरफ से आएंगी।
एब्सोल्युटली, बहुत
Think positive, think positive, they are also you know, आपकी उनको उनको उनकी बुढ़ापे की पूरी पूंजी आपके ऊपर लगा दी है, तो आपके पास पैसे मांगेंगे तो आपको बुरा लगाने की जरूरत नहीं है, मुझे ऐसा लगता है।
डिपेंडेंट ऑन you, ज़रूरत नहीं है। एग्जैक्टली. जी, बिल्कुल ठीक कहा है डॉक्टर ने। बल्कि आपको ये सोचना चाहिए कि जब हम बैंक से होम लोन वगैरह लेते हैं तो हम कितना ई एम आई पे करते हैं, उस पर कितना इंटरेस्ट लगता है, और फिर हम मेक श्योर करते हैं कि जिस दिन भी हमारे अकाउंट से पैसा डिडक्ट होने वाला हो हमारा अकाउंट फंडेड हो। क्यों? ताकि अगर बैंक में लेट पेमेंट होगी तो हमें लेट पेमेंट चार्जेस लगेगा, हमें बहुत सारे कॉल्स आएंगे, हम इरिटेट होंगे, लेकिन फिर भी हम बहुत ही रिस्पेक्ट से उनके एजेंट से बात करते हैं। तो यहाँ तो बात हमारी फैमिली की है जिन्होंने अपना घर आपको दे दिया कि आप सुकून से रह सकें। तो फिर ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि सबसे पहली बात आप टाइम पर उन्हें पैसे दें, और दूसरी बात अगर वो आपसे कुछ पूछ भी रहे हैं तो उसमें बुरा लगाने वाली बात नहीं है, बल्कि आपको समझने की ज़रूरत है कि वो भी आप पर डिपेंडेंट है। Right doctor?
Please please.
Viewers, आखिर में बस आपसे यही कहना चाहेंगे कि अगर हम ज़िंदगी में नज़र डालें तो मसले तो शायद होंगे ही, लेकिन अगर हम हमारे आसपास देखें तो उन मसलों से ज़्यादा कई सारी इतनी नेमतें होगी जिन्हें हम चाहकर भी गिन नहीं पाएंगे। तो कंप्लेन करने से पहले ज़रूरत है हमें परवरदिगार आलम का शुक्र अदा करने की। इसी के साथ हमें दीजिए इजाज़त, पर बने रहिए Channel WIN के साथ। पैगाम इंसानियत। शुक्रिया।